Elon Musk by Ashleigh Vance. दुनिया में ऐसे बहुत कम बिजनेसमैन हैं जो कि Elon Musk की तरह हैं, जिन्हें लोग फॉलो करते हैं। जिस क्षेत्र में Elon Musk ने हाथ आजमाया, उसमें उनको सफलता मिली, चाहे वो इलेक्ट्रिक कार हो या फिर स्पेस ट्रेवल। लेकिन ऐसा क्या है जो Elon Musk को स्पेशल और दूसरों से अलग बनाता है? इन सबकों में हम उनके इंटरेस्ट और पैशन के बारे में जानेंगे और हम ये भी पढ़ेंगे कि आखिर वो कौन कौन सी चीजें हैं जिनको अपना कर Elon Musk इतने सफल बने। हम उनके उस गोल के बारे में भी जानेंगे जिसके जरिए वो मानवता को बचाना चाहते थे। यही वो गोल था जिसकी वजह से उन्होंने सोलर पावर, इलेक्ट्रिक कार और स्पेस एक्स जैसी चीजों और कंपनियों का निर्माण किया। इसके अलावा आप जानेंगे आखिर क्यों Elon Musk की दो बार शादी हुई और साथ-साथ दो बार तलाक भी हुआ। Elon Musk ने किस तरह से इलेक्ट्रिक कार को और सुंदर बनाया। Elon Musk ने अपने मार्स मिशन की शुरुआत किस प्रकार की। पहला सबक, मानव जाति को बचाना ही Elon Musk को आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। आधुनिकता के इस युग में टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में सफल होना कोई आसान काम नहीं है। हर साल न जाने कितने ही लोग इस इंडस्ट्री में कदम रखते हैं और हार मानकर निराश होकर इसको त्याग देते हैं। लेकिन अगर बात की जाए टेस्ला और सोलर सिटी के मालिक Elon Musk की, तो वो टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री के राजा हैं। कई बार अपने यूनिक आइडिया की वजह से पूरी दुनिया को हैरान कर चुके हैं। आइए जानते हैं कि वो ऐसा करने में कैसे सक्षम हुए। Elon Musk की सबसे खास बात यह है कि वो दुनिया को एक अलग नजर से देखते हैं। उनका मकसद सिर्फ पैसा कमाना नहीं है, उनका मकसद इंसानियत को बचाना है। उनके हिसाब से जल्दी ही धरती पर जीवन जीने हेतु चीजें चाहिए होती हैं, उनकी कमी हो जाएगी और इसीलिए वो मार्स पे जीवन की खोज कर रहे हैं। उनका सिर्फ एक ही काम है, मानव जाति को बचाना। एक बार जो चीज उनके दिमाग में बस जाती है तो फिर Elon Musk उसको पूरा करके ही छोड़ते हैं। Elon Musk अपने लिए अनरियलिस्टिक गोल्स निर्धारित करते हैं और फिर उसके बाद उनको अचीव करने के लिए जी जान से लग जाते हैं। कई बार वो अपने साथ काम करने वाले कर्मचारियों को फ्रस्ट्रेशन में आकर गाली भी दे देते हैं। ऐसी ही एक घटना हुई जब उनकी कंपनी के एक कर्मचारी ने कंपनी के इवेंट में आने के बजाय अपने बच्चे के जन्मदिन पर जाना ज्यादा उचित समझा। इस बात को लेकर Elon Musk उस कर्मचारी पर भड़क गए। Elon Musk का मानना है कि अगर आपको दुनिया को बचाना है तो 100% योगदान दें और अगर आप 1% भी कम देंगे तो आपकी कोई जरूरत नहीं है।
आप Elon Musk को पसंद करें या ना करें, लेकिन उनके साथ काम करने वाले लोग उनको और उनके स्वभाव को बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि Elon Musk जो करते हैं मानव जाति के कल्याण के लिए ही करते हैं। सोमवार सुबह से लेकर मंगलवार की रात तक Elon Musk एंजलिस में स्पेस एक्स में काम को संभालते हैं। उसके बाद बुधवार सुबह से गुरुवार तक वो सिलिकॉन वैली में मौजूद टेस्ला के हेड ऑफिस में समय व्यतीत करते हैं। Elon Musk की तरह जीवन जीना बहुत कठिन कार्य है। दूसरा सबक, Elon Musk का दुखद बचपन उनके अभिनव और महत्वाकांक्षी चरित्र का कारण बना। हम सभी को भगवान का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उसने हमारे बीच Elon Musk जैसे विद्वान को भेजा जो कि इंसानियत को बचाने की कोशिश में तत्पर है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Elon Musk के अंदर इंसानियत के प्रति ये धारणा कैसे पैदा हुई? आइए हम आपको इस बारे में बताते हैं। इसकी शुरुआत हुई थी साउथ अफ्रीका में। बचपन के दिनों में Elon Musk और उनके पिता के रिश्ते बहुत अच्छे नहीं थे। इसके बावजूद जब उनके माता-पिता का तलाक हुआ तो Elon Musk ने अपने पिता के साथ रहना स्वीकार किया, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर माँ के साथ वो भी अपने पिता का साथ छोड़ देंगे तो वो काफी अकेले पड़ जाएंगे। स्कूल में भी माता-पिता के रिश्तों को लेकर Elon Musk को काफी कुछ सुनना पड़ता था। एक बार तो एक लड़के के साथ उनकी झड़प भी हो गई थी, जिसकी वजह से उनको काफी चोटें आई थी और वो एक हफ्ता स्कूल भी नहीं जा सके थे। उस सबसे पार पाने के लिए तीसरा सबक, Elon Musk का कॉन्फिडेंस और उनका डिटर्मिनेशन उनके कॉलेज के दिनों में और बढ़ गया। 1988 में मस्क ने ये निर्णय लिया कि वो साउथ अफ्रीका की आर्मी में काम नहीं करेंगे। उन्होंने सोचा था कि वो अमेरिका जाएंगे, लेकिन अपनी सोच के विपरीत उन्हें कनाडा जाना पड़ा। कनाडा में पहला साल उनके लिए काफी चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि उनको नौकरी की तलाश में काफी भटकना पड़ा। उन्होंने कनाडा में एक विश्वविद्यालय ज्वाइन किया, जहां पर उनका आत्मविश्वास जगने लगा और उनके जीवन में एक नया मोड़ आया। मस्क के लिए कॉलेज हाई स्कूल से ज्यादा प्रेरित करने वाला था, क्योंकि कॉलेज के दिनों में वो काफी खुल गए। कॉलेज में होने वाली प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के साथ-साथ वहीं पर उनको वो लड़की मिली जिसने कि पहली बार उनको आकर्षित किया। उस लड़की का नाम जस्टिन विल्सन था। ये लड़की आगे चलकर Elon Musk की पहली पत्नी बनी। Elon Musk और जस्टिन विल्सन की छह संतानें हैं। विल्सन और मस्क का रिलेशनशिप काफी रोमांटिक था। हालांकि शुरुआत में विल्सन ने मस्क के प्रति कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया, पर पहली बार जब मस्क ने विल्सन को डेट के लिए पूछा तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया था। Elon Musk को विल्सन का ना पसंद करना Elon Musk को विल्सन का ना पसंद नहीं आया। उसके बाद मस्क ने विल्सन के एक दोस्त की मदद से उसकी फेवरेट आइसक्रीम के बारे में पता किया और फिर एक दिन मस्क विल्सन की पसंदीदा चॉकलेट आइसक्रीम लेकर विल्सन के सामने चले गए।
ये ट्रिक काम आई और विल्सन ने उसके बाद हाँ बोल दिया। दो साल क्वींस यूनिवर्सिटी में बिताने के बाद Elon Musk University of Pennsylvania चले गए। वहाँ पर जाने के बाद उन्होंने अपने ज्ञान को और दृढ़ बनाने का निश्चय किया। Elon Musk ने अपने जीवन में उन्हीं लोगों को अपना मित्र बनाया जो तन, मन और धन तीनों से उनकी मदद कर सके। एलन और एडियो रेसी जो आपस में अच्छे दोस्त थे, दोनों ने मिलकर अपने चौदह बेडरूम वाले घर में पार्टियों की मेजबानी की, जो उन्होंने किराए पर लिया था। उस पार्टी का एंट्री शुल्क पाँच डॉलर था। उनके द्वारा दी जाने वाली पार्टी इतनी फ़ेमस हो गई थी कि एक ही रात की पार्टी से घर के किराए का पैसा वसूल हो जाता था। चौथा सबक, Elon Musk को अपने स्टार्टअप ने उन्हें dot com Silicon Valley millionaire बनाया। कॉलेज से निकलने के बाद मस्क को बस अपनी सफलता नज़र आ रही थी। इसीलिए उन्होंने अपने भाई के साथ मिलकर उन्नीस में ग्लोबल लिंक इंफॉर्मेशन नेटवर्क नाम की कंपनी शुरू की। बाद में इस कंपनी का नाम जिप2 रखा गया। इस कंपनी का मुख्य उद्देश्य सभी बिज़नेस को ऑनलाइन आने में मदद करना था। कुछ छोटे बिजनेसमैन थे जिनको की समझ में आया कि उनका बिज़नेस ऑनलाइन हो जाएगा तो उनकी काफ़ी सहायता होगी। शुरुआत में तो Elon Musk और उनके भाई के लिए नई कंपनी को चलाना काफ़ी मुश्किल सफ़र लग रहा था। बहुत से लोगों ने उनके ऑफ़र को रिजेक्ट कर दिया था। उस समय कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया था कि इंटरनेट का कोई फ्यूचर ही नहीं है। Elon Musk का समय तब बदला जब वेंचर कैपिटल के मालिक मोहर डेविडो ने Elon Musk की रणनीतियों से प्रभावित होकर उनके बिज़नेस में इन्वेस्ट किया। डेविडो को Elon Musk की एनर्जी और ड्राइव की बातों पर काफ़ी भरोसा था। कुछ समय बाद ऐसी घटना हुई कि उन्होंने Elon Musk को हटाकर किसी और को सीईओ बना दिया। साथ ही साथ उन्होंने कुछ ऐसे इंजीनियर्स को भी काम पे रखा जो कि कोडिंग जानते थे। उन इंजीनियरों की मदद से उन्होंने लंबी और कठिन कोडिंग को बहुत छोटे और कम समय में करना शुरू कर दिया। Elon Musk खुद भी कोडिंग जानते थे। जिम अम्बर्स जो कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के सीईओ थे, वो जानते थे कि अगर Elon Musk कहते हैं कि ये काम एक घंटे में होना चाहिए तो हो ना हो उस काम को करने में एक से दो दिन ज़रूर लगेंगे। और अगर मस्क कहते हैं कि कोई काम एक दिन में करना है तो उस काम में कम से कम एक हफ़्ता लगता था। आखिरकार फरवरी 1999 में कॉम्पैक कंप्यूटर ने बहुत बड़ी डील ऑफ़र की। इस डील के तहत कॉम्पैक कंप्यूटर ने जिप टू कंपनी को 307 मिलियन कैश प्रदान किया। इतनी बड़ी डील के बावजूद Elon Musk सिर्फ़ कॉम्पैक कंप्यूटर तक सीमित नहीं रहे। उनकी इच्छा कुछ बड़ा करने की थी। वो चाहते थे कि वो एक सक्सेसफुल सीईओ बने। पांचवा सबक, पेपॉल के साथ जूझते हुए Elon Musk को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा। कॉम्पेक कंप्यूटर के साथ हुई डील के बाद मस्क के पास बहुत पैसा आ गया था। उस पैसे से उन्होंने सबसे पहले मैकलॉरेन की स्पोर्ट्स कार खरीद ली। उन्होंने एक कांडो और एक छोटा पॉप प्लेन भी खरीदा। इन सब के बाद भी उनके पास काफ़ी रकम बची हुई थी। बची हुई रकम को उन्होंने अपने नए बिज़नेस एक्स डॉट कॉम में लगाया। उन दिनों लोग ऑनलाइन किताबें खरीदने के लिए अनिच्छुक थे, क्योंकि बैंक खाता विवरण साझा करना पड़ता था, जो कि लोगों को ठीक नहीं लगता था। लेकिन बार्कलेज के साथ साझेदारी करके मस्क एक्स डॉट कॉम को दुनिया के पहले ऑनलाइन बैंकों में से एक के रूप में स्थापित करने में सफल रहे, जिसमें एफडीआईसी बीमा और निवेशकों के लिए चुनने के लिए तीन म्यूचुअल फंडों का समर्थन किया। Elon Musk के लिए सब कुछ व्यवस्थित ढंग से चल रहा था, लेकिन कुछ समय में उनके सामने नए कॉम्पिटिटर आ गए। मैक्स लेवचिन और पीटर थिल के कॉन्फिनिटी नामक कंपनी के लिए पेपॉल लॉन्च कर दिया। एक दूसरे को काफ़ी कंपटीशन देने के बाद साल 2000 में मार्च के महीनों में दोनों ही कंपनियों ने आपस में मिलकर काम करने का निश्चय किया। इससे दोनों ही कंपनियों को फ़ायदा था, क्योंकि कॉन्फिनिटी के पास बहुत अच्छा पेमेंट सिस्टम पेपॉल था और एक्स डॉट कॉम के पास पैसा और बेहतर बैंकिंग की नीति थी। लेकिन ये कोलैबोरेशन ज़्यादा दिन तक नहीं चल सका, क्योंकि जल्दी ही पीटर थिल ने रिजाइन कर दिया और उनके बाद लेवचिन ने भी रिजाइन करने की धमकी दी। Elon Musk को लगा कि अब वो अकेले दोनों कंपनियों के बीच खड़े हैं। कंपनी के ज़्यादातर कर्मचारी पेपॉल के समर्थन में थे, लेकिन इसके बावजूद Elon Musk अपनी कंपनी एक्स डॉट कॉम के साथ लगे रहे और जूझते रहे। इतनी मेहनत के बावजूद सफलता नहीं मिली। हर हफ़्ते कंप्यूटर खराब होते थे और वेबसाइट क्रैश कर जाती थी। इसी बीच सिलिकॉन वैली में एक बहुत ही अचंभित करने वाली घटना घटी। Elon Musk अपनी पत्नी के साथ हनीमून पे गए। उनके जाते ही उनके कंपनी के कर्मचारियों ने थिल के पास जाकर उनको अनुरोध किया कि वो वापस कंपनी ज्वाइन कर लें और अगर वो ऐसा करते हैं तो Elon Musk को दरकिनार कर दिया जाएगा। हुआ भी ऐसा ही। थिल के कंपनी ज्वाइन करने से मस्क कंपनी में मात्र एक एडवाइजर बनकर रह गए। कंपनी का नाम भी बदलकर पेपॉल कर दिया गया। बाद में ये कंपनी ईबे ने खरीद ली। छठा सबक, मस्क अपने दृढ़ निश्चय के चलते अंतरिक्ष के मैदान में उतर गए। 2001 में अपने तीसवें जन्मदिन पर Elon Musk ने लॉस एंजलिस में स्पेस एजेंसी के पास एक घर खरीदा। मस्क हमेशा से ही स्पेस इंडस्ट्री में जाना जाते थे क्योंकि उन्हें स्पेस से काफ़ी लगाव था। उसी समय Elon Musk को पता चला कि स्पेस एनर्जी मार्स पर जीवन तलाशने की खोज में एक चूहे को वहाँ भेजने की कोशिश में जुटी हुई है। मस्क को ये प्लान बहुत अच्छा लगा, लेकिन उनको इस प्लान में बस एक कमी लग रही थी। उनका मानना था कि चूहे को ऑर्बिट में भेजने के बजाय सीधा मार्स पर ही भेजा जाए। बाद में किसी वजह से ये प्लान सफल नहीं हो सका, लेकिन इसकी असफलता Elon Musk को स्पेस इंडस्ट्री में आने से नहीं रोक सकी। Elon Musk ने स्पेस इंडस्ट्री के लिए सबसे पहले काम किया। काम ये किया कि उन्होंने बहुत ही कम पैसों में स्पेस रॉकेट का निर्माण शुरू किया।
2002 में Elon Musk ने अपनी कंपनी स्पेस एक्स की नींव रखी। अपने सरप्राइज करने वाले स्वभाव के साथ मस्क ने अपनी नई कंपनी के साथ बहुत सारी कमिटमेंट दे दी और उनको अंततः पूरा भी किया। उन्होंने मई 2003 में पहला इंजन, जून में दूसरा और जुलाई तक पूरा रॉकेट खड़ा कर दिया। उनके द्वारा बनाए गए रॉकेट का पहला लॉन्च उनकी कंपनी के शुरू होने के पंद्रह महीने बाद निर्धारित हुआ। लेकिन स्पेस एक्स को सफल होने में चार साल लग गए। Elon Musk के द्वारा लगातार प्रयास किए जाते रहे, लेकिन सभी असफल होते थे। मस्क को पहले से ही पता था कि स्पेस इंडस्ट्री में इतनी जल्दी सक्सेस नहीं मिलती है, इसीलिए उन्होंने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी। साल के अंत में चार साल बाद आखिरकार स्पेस एक्स ने पहला सफल रॉकेट लॉन्च किया। Elon Musk की मेहनत रंग लाई और स्पेस एक्स वो पहली कंपनी थी जिसने सफलता से ड्रैगन एक्स को अंतरिक्ष में ले जाकर वापस भी लेकर आई। सातवां सबक, मस्क के नेतृत्व में टेस्ला ने दुनिया को भविष्य की इलेक्ट्रॉनिक कार दी। इलेक्ट्रॉनिक कार के पास उतनी पहचान नहीं है जितनी ऑडी और फरारी जैसे ब्रांड की कार के पास मौजूद है, लेकिन अगर सोचा जाए तो इलेक्ट्रिक कार ही भविष्य है और इस भविष्य को सफल बनाने के लिए Elon Musk दिलो दिमाग से लगे हुए हैं। मस्क की वजह से ही दुनिया में इलेक्ट्रिक कार का पदार्पण हुआ। ये तब शुरू होता है जब जेबी स्ट्रॉबेल, मार्टिन एयरहार्ड और मार्क तारपेनिंग लिथियम आयन बैटरी द्वारा संचालित इलेक्ट्रिक कारों पर काम कर रहे थे। एक जुलाई 2003 में एबरहार्ड और टैरपनिंग ने टेस्ला मोटर्स की स्थापना की। बाद में स्ट्रॉबेल शामिल हो गए। इन सभी लोगों के एक साथ आने का मकसद यही था कि एक ऐसी इलेक्ट्रिक कार बनाई जाए जो कि फरारी से भी तेज हो। इन सब लोगों के लिए इसके लिए पैसों की जरूरत थी, इसीलिए सबसे पहले ये वेंचर कैपिटल के पास गए, परंतु वहां से इनको किसी प्रकार की मदद नहीं मिली। बाद में Elon Musk ने 6.5 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करके इनको मदद प्रदान की। साथ ही साथ मस्क कंपनी में शेयर होल्डर और कंपनी के चेयरमैन भी नियुक्त किए गए। मस्क का मानना था कि इलेक्ट्रिक कार के आधुनिक होने से वो और ज्यादा पॉपुलर हो जाएंगे और साथ ही साथ इससे प्रदूषण का प्रकोप भी कम रहेगा। धीमी शुरुआत के बावजूद टेस्ला एक सफल कंपनी बनकर उभरी। 2012 में टेस्ला ने एक सेडान मॉडल लॉन्च किया जिसने कि टेस्ला की तस्वीर बदल दी। निरंतर इंटरनेट एक्सेस और एक सेंसर के साथ आई इस कार में ड्राइवर को एक बटन को छुए बिना इंजन शुरू करने की अनुमति थी। इसे कंप्यूटर विद व्हील के रूप में संदर्भित किया गया। 2012 के अंत में इस कार को कार ऑफ द ईयर का खिताब मिला। ग्राहकों ने इस कार को 100 में से 99 नंबर दिए। कई लोगों का मानना था कि अब तक की ये सबसे बेहतरीन कार है। ये मस्क के लिए काफी बड़ी सफलता थी, लेकिन अगर हम Elon Musk के दृढ़ निश्चय को देखें तो ये हमें काफी छोटी प्रतीत होगी।
आठवां सबक, सोलर सिटी से लेकर टेस्ला तक मस्क की कंपनी यूनिफाइड है। Elon Musk की लोकप्रियता लगातार बढ़ती गई, क्योंकि अपनी तीनों ही कंपनियों के द्वारा उन्होंने सिर्फ़ मानव जाति के अच्छे भविष्य के लिए काम किए, साथ ही साथ उनकी कंपनियों ने बहुत प्रॉफिट भी कमाया, चाहे वो टेस्ला हो, स्पेस एक्स हो या फिर एक्स डॉट कॉम, सभी ने मार्केट में अपनी अलग छाप छोड़ी। मस्क का अगला उद्देश्य था कि वो सोलर इंडस्ट्री में अपना हाथ आजमाए, लेकिन स्पेस एक्स के बाद उनके पास थोड़ी पैसों की कमी हो गई थी। इसीलिए जब उनके भाई कुछ बिज़नेस करना चाहते थे तो उन्होंने मस्क से सलाह मांगी तो मस्क ने उन्हें सोलर इंडस्ट्री में जाने का सुझाव दिया। करीब दो साल पूरी तरह जचने के बाद मस्क के दोनों भाई सोलर इंडस्ट्री में गए। उस समय सोलर पैनल काफ़ी मशहूर थे, लेकिन इनकी लागत बहुत महँगी पड़ती थी, जिसके कारण लोग इनसे दूर भागते थे। इसीलिए उनके भाइयों ने लोगों की मजबूरी को समझा और उसके हिसाब से काम करना शुरू किया। इस काम में मस्क ने अपने भाइयों की काफ़ी मदद की और इसलिए मस्क को सोलर सिटी नामक उस कंपनी का चेयरमैन भी बनाया गया। आगे चलकर ये कंपनी अमेरिका की सबसे बड़ी सोलर पैनल की कंपनी बनी। साथ ही इस कंपनी का नाम अमेरिका की बड़ी कंपनियों के साथ शुमार होने लगा, जैसे वॉलमार्ट। 2014 में इस कंपनी की कीमत लगभग सात बिलियन की हो गई थी। मस्क के सारे बिज़नेस आपस में जुड़े हुए थे, जैसे कि सोलर सिटी जो सोलर पैनल बनाती थी, वही टेस्ला में काम करने आते थे। वो टेस्ला के काम में आते थे और टेस्ला के द्वारा बनाया जाने वाला बैटरी सोलर सिटी में काम आती थी। परंतु मस्क का खास उद्देश्य अभी भी अधूरा था। सोलर सिटी, कार और बैटरी बनाना तो मस्क के उद्देश्यों से काफ़ी अलग था, लेकिन फिर भी वो सिर्फ़ अपने असली उद्देश्य को पाने के लिए इन सभी चीज़ों को कर रहे थे। नवा सबक। हाइपरलूप और बहुत से प्रोजेक्ट के द्वारा मस्क ने एरोस्पेस और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को और बढ़ावा दिया। मस्क के पास हमेशा से ही बहुत अलग प्लान हुआ करते थे। 2013 में उन्होंने हाइपरलूप को इंट्रोड्यूस किया। साथ ही साथ मस्क ने टेस्ला और स्पेसएक्स को भी और सुदृढ़ बनाने का फैसला किया। हाइपरलूप छोटे सफ़र को आसान बनाने का एक तरीका था। जैसे कि हम सभी एक ऑफ़िस से दूसरे ऑफ़िस तक मेल सेंड करते हैं, उसी प्रकार मस्क ने हाइपरलूप के द्वारा लोगों को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजने का प्रयास किया। इस तरह के विचार पहले भी प्रस्तावित किए गए थे, लेकिन मस्क का आइडिया सबसे अलग था। उनका डिज़ाइन कम प्रेशर में चलता था ताकि पॉड हवा पर तैरते हैं। सभी पॉड एक विद्युत चुंबकीय नाड़ी के द्वारा आगे की ओर बढ़ते हैं और पूरे ट्यूब में मोटर्स पॉड को ज़रूरत पड़ने पर एक अतिरिक्त शक्ति देते हैं। ये सभी पॉड इतनी तेज ट्रेवल करते थे कि आप 800 मील का सफ़र एक घंटे में तय कर लें। इसीलिए लॉस एंजलिस से सैन फ्रांसिस्को का सफ़र मात्र 30 मिनट का हो गया।
हाइपरलूप के अलावा टेस्ला और स्पेस एक्स के लिए मस्क के दिमाग में और अलग प्लान थे। टेस्ला की मदद से 2015 में मस्क एक एसयूवी लॉन्च करना चाहते थे। उनके हिसाब से इस एसयूवी में वो सारे फीचर होंगे जो कि किसी एक लाख डॉलर में आने वाली एसयूवी में होते हैं। मस्क इस एसयूवी की कीमत मात्र पैंतीस हजार डॉलर रख रहे थे। हालांकि इस मॉडल को सड़कों तक लाते लाते मस्क को दो साल लग गए और 2017 में टेस्ला के द्वारा ये मॉडल शोरूम पर पहुंचा। 2014 में मस्क ने दुनिया की सबसे बड़ी लिथियम आयरन बैटरी के लिए गीगा फैक्ट्री बनाने की योजना की भी घोषणा की। ये मार्केट प्लेस में उपलब्ध बैटरियों को बढ़ाएगा, जो टेस्ला कारों को लंबी दूरी पर पहुंचाने के लिए रणनीति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। यहां तक कि रिचार्जिंग स्टेशन तक पहुंचे बिना भी। टेस्ला के अलावा स्पेस एक्स ने नासा के साथ कोलैबोरेशन करके इंसानों को स्पेस में ले जाने का प्रोजेक्ट शुरू किया था। स्पेस एक्स ने सैटेलाइट पर भी काम शुरू किया और साथ ही साथ स्पेस एक्स की मदद से मस्क का सपना भी पूरा होता हुआ नजर आया। मस्क का सपना था कि वो मार्स पर जीवन की खोज करें। दसवां सबक, Elon Musk की पर्सनल लाइफ उतनी सफल नहीं हो सकी जितनी कि उनकी सोशल लाइफ थी। मस्क की पर्सनल लाइफ बिल्कुल अलग थी। उन्होंने तीन शादियां की। एक ही औरत से दो बार शादी करने वाले मस्क शायद पहले इंसान थे। मस्क काफी रोमांटिक किस्म के इंसान थे, लेकिन कभी-कभी वो काफी गर्म मिजाज भी रखते थे। मस्क दयालु नहीं थे। उनकी पहली बीवी जस्टिन का कहना है कि एक बार उन्होंने मस्क से कहा कि वो उनकी बीवी है, ना कि कोई कर्मचारी। तो मस्क ने उनसे कहा कि अगर वो उनकी कर्मचारी होती तो अब तक उन्हें घर से बाहर निकाल चुके होते। 2008 में मस्क ने जस्टिन के साथ तलाक लेने का फैसला किया। उसके बाद मस्क काफी अकेले हो गए और इसी वजह से उनके एक दोस्त ने उनको लंदन घुमाने का प्रस्ताव रखा। दोनों साथ में लंदन घूमने गए और वहीं पर मस्क एक अभिनेत्री से मिले जिनका नाम था तालुला रुले। ये अभिनेत्री आगे चलकर मस्क की दूसरी बीवी बनी। 2012 में निजी कारणों की वजह से दोनों के बीच में तलाक हुआ, लेकिन तलाक के तुरंत बाद उन्होंने फिर से शादी कर ली, क्योंकि मस्क को लगता था कि वो बहुत बिजी हैं और किसी और को डेट ही नहीं कर सकते हैं। लेकिन दो साल तक शादी निभाने के बाद 2014 में दोनों के बीच फाइनली तलाक हो गया। लोगों का मानना था कि मस्क के अंदर बिल्कुल भी दया की भावना नहीं है। एक बार की बात है कि उनकी कंपनी स्पेस एक्स में काम करने वाली एक महिला मैरी, जो बहुत से काम संभालती थी, उसने काफी समय के बाद मस्क से दो हफ्तों की छुट्टियां मांगी। मस्क ने उन्हें छुट्टी तो दे दी, लेकिन जब वो वापस आई तो उन्होंने मस्क से कहा कि उन्हें वापस काम करना है। तो मस्क ने उनसे कहा कि अब हमें तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। लेकिन उनकी दूसरी बीवी का मानना बिल्कुल अलग था। उनका कहना था कि मस्क चाहे कितने भी बिजी हों, लेकिन शाम को टाइम पर घर आते थे, बच्चों के साथ बैठकर डिनर करते थे और साथ ही साथ उनके साथ कंप्यूटर गेम भी खेलते थे।
कुल मिलाकर Elon Musk एक एक्सेप्शनल इंसान है। उन्होंने मानव जाति के कल्याण के लिए न जाने कितनी अच्छी अच्छी चीजों का आविष्कार किया है। अपनी पर्सनल लाइफ में वो चाहे कितने भी कमजोर पड़े हों, लेकिन सोशल लाइफ में हमेशा ही सबसे आगे रहने का फैसला किया। मस्क को ना कभी पसंद नहीं आया। स्पेस और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में इस वक्त विश्व में एकमात्र लीडर हैं, वो हैं Elon Musk. क्या करें, हमेशा बड़ा सोचें। कभी भी आपके दिमाग में कोई सबसे अलग आइडिया आए तो सबसे पहले आप Elon Musk के जैसे बारे में सोचें और उसके बाद उस आइडिया को सपने बनाने का सपना देखें, जैसे कि Elon Musk ने किया। उन्होंने पहले सोचा कि वो चूहों को मार्स पर लेके जाएंगे और एक ऐसी इलेक्ट्रिक कार बनाएंगे जो कि फरारी से भी तेज दौड़े, और उन्होंने ऐसा करके दिखाया।